इटावा के थाना इकदिल क्षेत्र के अंतर्गत नेशनल हाईवे पर तेज रफ्तार ट्रक ने यात्रियों से भरे ऑटो में टक्कर मार दी। इसमें 3 यात्रियों की मौत हो गई जबकि 4 यात्री घायल हो गए। मौके पर पहुंची पुलिस ने मृतकों के शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा है और घायलों को उपचार के लिए जिला अस्पताल भेजा है। आपको बता दें कि 7 यात्रियों से भरा ऑटो इटावा से बकेवर की तरफ जा रहा था। नेशनल हाईवे पर पश्चिमी तिराहे पर पहुंचा था कि पीछे ट्रक ने टक्कर मार दी। वहीं घायलों को पुलिस ने एम्बुलेंस की मदद से अस्पताल भिजवाया, जहां 3 को मृत घोषित कर दिया गया। एक की शिनाख्त आकाश दुबे के रूप में हुई है जबकि 2 की होनी बाकी है। वहीं एसपी कपिल देव सिंह ने बताया कि हादसे के बाद ट्रक ड्राइवर गाड़ी समेत मौके से भाग निकला। Bureau report, IPN।
Audio Jungle. Audio Jungle.